Amazon Pay ICICI bank credit card, यानी अमेजन और icici bank ने मिल करके एक क्रेडिट कार्ड को लॉन्च किया जिसका नाम रखा गया Amazon Pay ICICI bank credit card. दोस्तों, इस क्रेडिट कार्ड के कई सारे फायदे हैं, जैसे कि अगर आप अमेजन से कुछ भी शॉपिंग करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के द्वारा तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिलता है, साथ ही साथ आपके हर परचेज के ऊपर आपको रिवार्ड पॉइंट भी मिलता है। दोस्तों, इस क्रेडिट कार्ड की खास बात तो ये भी है कि आपको लगभग हर प्रोडक्ट के ऊपर नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन मिल जाता है, यानी जो प्रोडक्ट तीन हज़ार से ऊपर की हो, ईएमआई के लिए एलिजिबल हो, वो प्रोडक्ट आपको नो कॉस्ट ईएमआई पे लगभग इस क्रेडिट कार्ड के द्वारा मिल ही जाता है। दोस्तों, ये क्रेडिट कार्ड कुछ ज़्यादा खास मुझे इसलिए भी लगता है क्योंकि इसके लिए मुझे ना ही कोई भी ज्वाइनिंग फ़ी, ना ही कोई मुझे एनुअल फ़ी पे करनी पड़ती है, यानी ये credit card life time free credit card होता है, यानी इसके लिए आपको एक भी रुपए फ्यूचर में कभी देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे बेनिफिट ही होने वाला है क्योंकि जब आपके पास रिवार्ड पॉइंट क्रेडिट होगा हर परचेज के ऊपर, उस रिवार्ड पॉइंट को भी आप यूज कर सकते हैं और डबल फायदा आपका ये भी है कि आपको अमेजन पे आपको डिस्काउंट भी मिलता है इस क्रेडिट कार्ड के द्वारा। सो गाइस, आप भी अप्लाई करना चाहते हैं Amazon Pay ICICI bank credit card के लिए तो आप इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में मैंने प्रोसेस बताया हुआ है कि किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, ये वीडियो जो है थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है बाकी दूसरे वीडियो से, क्योंकि मैं खुद एक ICICI bank credit card user हूँ और मुझे जो अमेजन पे का क्रेडिट कार्ड मुझे मिला वो icici bank के ओल्ड क्रेडिट कार्ड के बिहाफ पे मुझे मिला, जिसकी लिमिट मुझे फिफ्टी थाउजेंड की मिली और वो क्रेडिट कार्ड मुझे पाँच मिनट के अंदर अंदर अप्रूव हो गया। यानी मुझे ना ही कोई ऑनलाइन केवाईसी करवानी पड़ी, ना ही कोई ऑनलाइन वेरिफिकेशन। मैंने प्रोसीड किया, ओटीपी एंटर किया और पाँच मिनट के अंदर अंदर मेरे सामने physical sorry digital credit card आ गया, जिससे कि मैं यूज़ करना चाहता था मैं कर सकता था, लेकिन मैंने अभी किया नहीं है, आगे बाकी मैं आपको दिखा दूंगा। ओके, तो digital credit card, physical credit card जो है मेरे पास एक हफ्ते, आठ दिन, दस दिन तक में मेरे पास डिलीवर हो जाएगा, जो कि आने पे उसकी मैं अनबॉक्सिंग वीडियो जरूर बना के आप सभी के सामने प्रेजेंट करूंगा। तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से मुझे icici bank के बिहाफ पे क्रेडिट कार्ड कैसे मिला और क्या-क्या मुझे स्टेप्स को फॉलो करने पड़े।
सो गाइस, चलिए फटाफट से हम अमेजन एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। ओके, लेफ्ट में थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करना है और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे अमेजन पे का ऑप्शन दिया गया है, इस पर हम क्लिक करेंगे। नीचे आपको ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पे दिख सकता है आपको apply and get three hundred cashback flat five percent reward point. Okay, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का डिटेल है, चलिए हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कंप्लीट योर एप्लीकेशन आ रहा है। तो पहले मैं ट्राई कर रहा था लेकिन नहीं किया, तो चलिए अब मैं कर लेता हूँ आपके सामने। कंप्लीट योर एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए हमारे Mobile पे अभी एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को हमें यहाँ फिल करना है। ओके, ओटीपी यहाँ पे सेंड हो गया है। ओके, आ चुका है, चलिए कॉपी कर लेते हैं। ओके, पेस्ट, वेरीफाई करते हैं यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि कार्ड टू कार्ड मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ क्योंकि icici bank का ऑलरेडी मेरे पास क्रेडिट कार्ड है। तो यहाँ पे भी हम कार्ड नंबर एंटर करेंगे।
साथ ही साथ आप ऊपर वाले लाइन में देख सकते हैं इसके बेनिफिट क्या है। फाइव पॉइंट फाइव परसेंट जो रिवार्ड पॉइंट मिलेगा, no cost E M I up to six month और नो हिडन चार्जेस, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। ओके, हम नेक्स्ट पेज में आ चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हमारे क्रेडिट कार्ड पे ऑलरेडी पहले वाला कौन सा एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पे शो हो रहा है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ऑटोमेटिक से आ जाएगी। यहाँ पे हमारे सामने नीचे तीन ऑप्शन है कि अगर हम ऑटो डेबिट की फैसिलिटी लेना चाहते हैं, यानी हमारे सेविंग अकाउंट से ड्यू डेट से पहले पहले ऑटोमेटिक यहाँ से हमारे अकाउंट से डिडक्ट हो जाएगा। और अकाउंट नंबर भी आप देख सकते हैं यहाँ पे seven zero seven zero seven है, जो कि मेरा अकाउंट नंबर है, लास्ट फोर डिजिट। चलिए हम यहाँ से नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशंस दिए गए, यहाँ पे हम एक्सेप्ट एंड जनरेट कार्ड पे क्लिक कर लेते हैं। सो फाइनली हमारा डिजिटल क्रेडिट कार्ड जो जनरेट हो चुका है, ऊपर मैसेज आप देख सकते हैं, congratulations Manish Bharti, here is your Amazon Pay ICICI bank credit card. ये जो क्रेडिट कार्ड शो हो रहा है यही वाला मेरा क्रेडिट कार्ड है, जिसे मैं हाइड कर दूंगा। ठीक है, यहाँ पे आप नोट में भी देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है you can view your card details including CVV in I mobile app and internet banking after sixty minute, यानी साठ मिनट के अंदर अंदर हमें आई Mobile में भी ये कार्ड देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इनेबल ट्रांजैक्शन वगैरह किस तरीके से हम जो है आई Mobile में लॉगिन करके अपने कार्ड की डिटेल्स को देख सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, वो सारी जानकारी यहाँ पे दी गई है। ओके, तो चलिए दोस्तों एक बार चलते हैं आई Mobile के ऊपर और देखते हैं यहाँ पे कार्ड ऐड हुआ है नहीं हुआ, या फिर वक्त लगता है। अगर वक्त लगेगा तो फिर हम बाद में दोबारा से वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे। ओके, ये रहा मेरा सेविंग अकाउंट कार्ड पे। ओके, ये तो मेरा पुराना कार्ड है। नहीं दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा कार्ड ऐड नहीं हुआ है, तो कोई बात नहीं, हम आधे पौने घंटे का वेट करते हैं और उसके बाद देखते हैं कार्ड अगर ऐड होता है तो मैं तुरंत जो है वीडियो शूट करके मैं इस वीडियो के साथ में ऐड कर दूंगा। ठीक है, तब तक हम वेट करते हैं। सो गाइस, लगभग आधे पौने घंटे के बाद जब दोबारा से मैंने आई Mobile को चेक किया तो वहाँ पे मुझे Amazon Pay का क्रेडिट कार्ड ऐड वहाँ पे दिखा, यानी वहाँ पे ऐड हो चुका था। तो मैंने सोचा चलो अब दोबारा से रिकॉर्डिंग कर लिया जाए। तो मैं सबसे पहले आपको एक मैसेज दिखा देता हूँ, जो मैसेज मेरे पास लास्ट आया था नौ बज के बीस मिनट पे। Dear customer, important action required, your Amazon Pay ICICI bank credit card is approved. यानी ये तो फाइनली हो चुका है कि हमारा क्रेडिट कार्ड अप्रूव्ड हो चुका है, तभी शो नहीं कर रहा था। ठीक है, नीचे एक लिंक दिया है, लिंक पे हम क्लिक करके देखते हैं क्या है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि आपका Amazon Pay ICICI bank credit card जो है आप उसे कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग के जरिए या फिर आई Mobile के जरिए वो दिया गया है। साथ ही साथ नीचे दिया गया है कि 300 कैशबैक जो आपका Amazon Pay बैलेंस में क्रेडिट हो चुका है। और उसके बाद जो है ये भी बताया जा रहा है कि आपका अमेजन डॉट इन में जो आपका कार्ड जो है ऐड हो चुका है, सेव हो गया। वहाँ पे पिन जनरेट करने के लिए इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं, ये चीज़ें हैं। अब अगर आपको मैं लेके चलता हूँ अमेजन एप्लीकेशन पे और मैं वहाँ पे आपको तीन सौ रुपये वाला वो पेमेंट की एंट्री दिखा दूँ। तो यहाँ पे मैं थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करता हूँ, योर अकाउंट में जाता हूँ और यहाँ पे हम चलते हैं Amazon Pay बैलेंस के अंदर। ओके, ये रहा view Amazon Pay balance statement, इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Amazon Pay ICICI bank credit card limited period offer सोलह फरवरी दो हज़ार इक्कीस नौ बज के बीस नाइन ट्वेंटी पी एम रात के नौ बजे, ठीक है। तीन प्लस थ्री हंड्रेड की एंट्री है यहाँ पे, ये तीन सौ रुपये मुझे जो मिला है, ठीक है, कैशबैक के तौर पे, क्योंकि मैंने Amazon Pay credit card apply किया और साथ ही साथ अप्रूव्ड भी हो गया। अब मैं आपको लेके चलता हूँ आई Mobile एप्लीकेशन पे और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ ऐड हुआ तो लिमिट कितना है। ये मेरा सेविंग अकाउंट नंबर है। मैं थोड़ा सा लेफ्ट करता हूँ, लेफ्ट करने एक बार और लेफ्ट करके दिखाता हूँ। ये जो कार्ड है यहाँ पे, ये इसी कार्ड के बेस पे मैंने Amazon Pay कार्ड लिया, ठीक है। व्यू डिटेल्स पे क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट है, करेंट ड्यू जीरो है, स्टेटमेंट वगैरह पर कुछ नहीं। मैनेज क्रेडिट कार्ड पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो आई थिंक आपको शायद ब्लैक स्क्रीन शो होगा, क्योंकि सिक्योरिटी पर्पज से जो होता है स्क्रीन रिकॉर्डर को ये अलाउ नहीं होता है कि आप कार्ड की पूरी डिटेल्स रिकॉर्ड कर पाएँ। आई थिंक, मैं श्योर नहीं हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे भी कार्ड नंबर दिया गया, वैलिडिटी, सी वी वी, नाम वगैरह, और उसके बाद नीचे ये दिया गया है कि आप ए टी एम विड्रॉल कैसे कर सकते हैं, सॉरी ए टी एम विड्रॉल के लिए इनेबल करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, online transaction, tap and pay का ऑप्शन दिया गया है, इंटरनेट इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए टैप एंड सॉरी इनेबल करने का ऑप्शन दिया गया है कि आप इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ करते हैं कि नहीं कार्ड को या नहीं करते हैं। ये सारी चीज़ें गए हैं। आप कार्ड को ब्लॉक अनब्लॉक कर सकते हैं, पिन जनरेट कर सकते हैं आई Mobile के जरिए, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो चलिए मैं यहाँ से बैक हो जाता हूँ। तो आपने देखा दोस्तों कि कितनी ही आसानी से अगर आपके पास में icici bank का क्रेडिट कार्ड है ऑलरेडी, तो आप कितनी आसानी से आप Amazon Pay ICICI bank credit card apply कर सकते हो। और साथ ही साथ आपको कितनी कुछ ही चंद मिनटों के अंदर जो आपको अप्रूव्ड होकर मिल जाता है और आप उसे यूज भी करना स्टार्ट कर देते हैं। तो दोस्तों बस यही था इस वीडियो में, और कार्ड का हम इंतजार करते हैं, जैसे वो कार्ड आता है हमारे पास हम उस कार्ड की अनबॉक्सिंग वीडियो आपके सामने ज़रूर बना के प्रेजेंट करेंगे। तो इस वीडियो से रिलेटेड किसी तरह का सवाल अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ सुझाव हो, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.